तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिस्क्रस किया था डेटर टाइप्स और आज मैं कहा था कि प्रोग्राम रहना स्टार्ट करेगी ठीक है देखो सबसे पहले कुछ और थोड़ा सा कॉंसेट बताता हूं प्रोग्रामिंग के लिए क्या होता है इसकी डेफिनिशन देखिए वरियेबल इसका नेम्ड लोकेशन इन मेमोरी मतलब मेमोरी हमारी सब्सक्राइब होती है तो इसमें कोई एक लोकेशन होती है इसमें हम लोग वैल्यू होल्ड कराते है इसका नाम मैंने दिया आई यहां पर कोई value आ सकती है चार और यह value modify की जा सकती है प्रोग्राम के फ्रूप इसका example कैसे लिखा जाता है पर टाइप फिर variable लेस्ट जैसे integer बताया दा नमें ग्राश्क वीडियो में integer i, j, j एद यह तीन variable होए कौन से integer type के लिखा जाएगा अब आगे की कहले है सबसे पहले तो समझो comment कैसे लिखा जाता है c program कमेंट लिखने के लिए प्राइन को क्या हुआ है दो तरीके comment होते हैं कि समझ में नहीं आ रहा है मैं दुबारा सब्सक्राइब लेता हूं comment दो तरी comment होते हैं एक तो single line comment अगर आपको कोई comment एक single line में डालना है और एक होता है multi line तो single line को हम लोग कैसे लिखते हैं यह वाले symbol लगा जेते हैं इसके अंदर कुछ भी आप comment लिख सकते हैं comment मतलब description यहाँ पर आपको देना है तो वह इस तरीके से description आप यहाँ पर लिख सकते हैं से एक line line change नहीं करेंगे आप अगर line change करने की योदपल की description बड़ा है उसको इस तरीके से लिखेंगे फिर अंदर description लिखते जाएंगे मतलब starting ऐसे होगी और closing ऐसे होगी तो इस symbol और इस symbol के बीच में तो यह होता है आपके comments आप इस तरीके से लिखेंगे ठीक अब देखिए सी में प्रोग्राम बनाने के लिए दो चीज़ें होती एक तो value insert बहुत द्यान समझना भी है value insert और दूसरा क्या मतलब प्रोग्राम को calculation के लिए कोई value देना और इसके बाद कोई value प्रिंट होके आती है मतलब जो आपका प्रोग्राम में output आएगा उसके लिए value प्रिंट करने के लिए तो value insert करने का syntax यह होता है ऐसे लिखा जाता है scan ना फर्म लोग लिखेंगे percentile d,m percent a अगर variable a है तो अब देखिए अगर यह a कोई integer है तो आप d लिखेंगे अगर कोई character है तो percentile c लिखेंगे या percentile s लिखेंगे इस चीज को replace करेंगे अगर float number है मतलब decimal number है तो percentile f लिखेंगे यह मैंने last video बताया था कि d,c,s,f अभी आप पढ़ लो फिर मैं यूज करना इसका बताऊंगा बाद में तो scan of percentile d,m percent a तो यहाँ पर change होगा यह value change होगी अगर character आप डालोगे तो c लगाओगे या s लगाओगे और float लगाओगे तो f लगाओगे और यह change करोगे अगर variable a है तो a,b है तो b,c है तो c बाकी पूरी line as it is रहेगी जैसा मैंने आपको यह लिखा होगा ठीक है यह insert करने के लिए अब value आप print करेंगे तो print के लिए क्या use होता है ऐसे लिखेंगे यह printf %d,a यहां रखना difference का है standoff में % लगेगा और यहां % नहीं लगेगा ठीक अभी इसका मतलब क्या होता है address होता है इसका मतलब अभी आप थोड़ा सा c में flow में चलिए फिर मैं आगे चलते बताता चलूंगा इनका deep मतलब क्या है अभी अभी बताऊंगा तो आपके दिमाग में तो नहीं जाएगा सेम चीज यहां पर अगर इंटीजर है तो डी करेक्टर है तो सी आएस फ्लोट है तो परसेंटाइल एप से इसको आप रिप्लेस करेंगा और जिसकी वैल्यू प्रिंट करनी है वह यहां पे चैंज होगा यह बी सीडी और यह सेमी कॉलन लगेगा यहां पर ठीक वैल्यू अगर प्रिंट करनी है तो यह सिंटेक्स चलेगा अगर वैल्यू प्रिंट करनी है तो यह सिंटेक्स चलेगा अगर वैल्यू प्रिंट करनी है तो यह सिंटेक्स चलेगा ठीक है कोई मैसेज भी तो करना हो सकता है ना कंप्यूटर में तो मैसेज के लिए प्रिंट करने का स सिंटेक्स यह चलता है printf बस इसे इंदर आप लिख दीजेगा जो कुछ आपको मैसेज देना हो hello world insert to number यह जो भी आपको लिखना हो इसके अंदर यहां पर दो inverted porma के अंदर लास्ट में से निक पर जाए वैल्यू इंसर्ट करेंगे ऐसे वैल्यू print करेंगे ऐसे और message print करेंगे ऐसे यह basic syntax मैंने आपको बताया अब मैं आपके प्रोग्राम मनाना सिखाता हूं सबसे पहले जनरी लोग बताते है message print करना हम आपको बड़े प्रोग्राम शुरुआत करेंगे जिससे आपके सारी logic के लिए मैं प्रोग्राम बना रहा हूं दो नंबर के एडिशन का एडिशन ओफ तू नंबर्स तो देखे कैसे करेंगे सबसे पहले हम लिखेंगे has include अभी समझ लीजे पर मैं गंकराती भी दिखांगा यह वाला sign stdio.h यह as it is लिखा जाएगा इसके बाद लिखेंगे हम लोग वाइड में या केवल में वाइड में लिखिया भी मैं सबका मतलब बताऊँगा दीरे दीरे करके वाइड में इसके बाद आप देखिए दो नंबर का एडिशन है तो जायर सी बात है दो नंबर आप computer को दोगे A और B अगर यह दोनों नंबर क्या है वैल्यू आप ऐसे की दोगे दो और तीन तो मैंने बताया था कि पॉस्टिव और नेगेटिव वैल्यू होल नंबर जी क्या होती है इंटीजर्स तो हम स्टार्टिंग में लिखेंगे देक्लेरेशन इंट और दो वैल्यू इंसर्ट करोगे तो A, B यह हो गया इंट A, B इसके बात अब इनकी वैल्यू आप computer में इंसर्ट करोगे तो मैंने इंसर्ट करने के लिए क्या बोला, scan of integer है तो %D,m %A, अभी B की वैल्यू इंसर्ट हो जाएगी, अब आपको B की वैल्यू इंसर्ट करनी है तो scan of %D,m %B, अब B की वैल्यू इंसर्ट हो जाएगी, अब इन दोनों का एडिशन करना है, तो एडिशन करके वैल्यू कहीं और जाएगी इसके लिए हमें एक तीसरा वरियमिल चाहिए होगा सी तो को सी जो है के सेंस्टिव लेंग्वेजर सब कुछ इसमें आप स्मॉल लेटर में लिखिएगा के लिखिएगे सब स्मॉल लेटर रहे है तो सी कुल टू ए प्लस बी अभी में बिल्कुल लेंग्वेज वह बिल्कुल आप इक तरह पड़ा रहा हूं दीप में बिल्कुल नहीं जा रहा हूं concept के अभी फिलाल आपके starting करा रहा हूं फिर इसके बाद deep में जब आप थोड़ा सा running में आ जाएंगे फिर अंदर से लेंगे c equal to a plus b तो अब इसका मतलब क्या future में क्या होता है इसका मतलब होता है कि right hand side की value आप left hand वाले variable को transfer कर रहे हैं c equal to a plus b तो दो variable मैंने लिए insert कर दिए दोनों का addition कर दिया अब c की value प्रिंट आउने चाहिए न तो मैंने प्रिंट करने का आपको syntax क्या बताया था अभी printf percentile d comma c देखलो उपर same मैंने बताया था insert करने का ये वाला और print करने का ये वाला सेम चीज रिप्लेश कर दिया ठीक है अब देखिए इस प्रोग्राम का ये प्रोग्राम होगा complete बाद कर दिजिए ठीक है न प्रोग्राम समझवाए सबी के अब देखो जब कोई भी प्रोग्राम मनाएंगे तो ये लाइन एजडेश लिखी जाएगी फस्ट वाली मैं लाइन चलिकर करके आपको बता देता हूं कौन-कौन सी चीज एजडेश लिखी जाएगी यह लाइन एजडेश रहेगी पहली ये लाइन हजडेश लिखी जाएगी यह भी एजडेश लखा जाएगा यहाँ पर गखर वरेडल साथ अब इसके अंदर जो भी प्रोग्राम आपको लिखना है वो आप यहाँ पर लिखेगो है है कि बाकि सब कुछ और घेड़ रहेगा यह बैक ही रहेगा यह इसे अब देखिए मैंने जो श्रक्चिर आप सी प्रोग्राम बताया था ना लास्ट वीडियो में उसको देखिए यह होता है हमारी पहली लाइन जो है यह है प्रीप्रॉसेसर क्योंकि जिसके आगे हैस लगा देते हैं कॉप्पुटर इसको सबसेत पहिरयरी प्रोसेस करता है इसकी डिक कानी बात मेन function हो गया इस से उपर मैंने आपको बताया था global declaration तो इस पूराम में कोई global declaration है नहीं जहां आएगा माँ में बताऊंगा मेन function में अंदर मैंने बताया इता declaration दूर यह a b c declaration है या semi-called on roll लगा दिजिए आ declaration इसके बाद प्सवपड कर पूरा procedure की value insert, addition और print ठीक इसके बाद बद इसमें कोई user defined function यूज नहीं हो रहा है यह function बताएंगे तो हम आपको बताएंगे कि यह user defined function है यह एक simple program मैंने बनाया है दो number के addition का अब देखिए मैं आपको जो program run कराके दिखाऊंगा वो online compiler पर दिखाऊंगा लेकिन हो सकता है कि आप program को बना रहे हों अपने desktop पर जिसमें आप तर्बो सी इंस्टॉल प्यों होगा हो तो उसमें run कराने के लिए आपको इस program में थोड़ा सा change करना पड़ेगा क्या देखिए मैं लिख देता हूं इसके लिए आपको एक header एक header file और लगानी पड़ेगी इसको header file बहुनते है htda.h ठीक है अभी बताएंगे इसका मतलब include conio.h ठीक है और यहां पर लिखना पड़ेगा get ch इसका मतलब क्या है अगर आप देखो सी program में पर इसके running समझे आप किसी भी इस program को जब आप run कराएंगे अगर आप तर्बो सी पर run कराते हैं देखिए दो process होती है एक पहले हम कराते है program को compile तो compile के लिए हम लोग की यूज़ करते है control plus f9 control के साथ f9 दबाएंगे तो compile होगा अगर कोई program में syntax error होगी तो message print करेगा सबसकर यहां पर semicolon भूल जाएंगे तो बताएगा कि इस line में आपने semicolon नहीं लगाया sorry यहां पर आएगा alt plus f9 और run कराने के लिए control plus f9 CTRL plus f9 तो जब आप run कराएंगे तो इस program में क्या होगा कि तरन तरन कराते ही यह blink करेगा value insert कर गया आप तो सबसकर आपने value देदी 2 इसका enter press करेंगे फिर दूसरा variable मांगेगा 3 enter press कर दीजिए जैसे अब दुबारा enter press करेंगे तो 5 आ जाएगा यह output आएगा अब मैंने आप से कहा कि यह जो मैंने greens ink से लिखा है iconio.h और get.ch लगाना पड़ेगा उसके उसका reason समलीजिए आप जैसे ही तीन के पाद enter press करेंगे प्रोग्राम जो है output window से जो आपके output window होगी इससे तुरंत बाहर आ जाएगा इधर input जहां पर आप प्रोग्राम लिखते हैं उस window कर इस window पर जहां पर आप प्रोग्राम लिख get.ch यह काम क्या होता है यह get character मतलब एक character wait press करने तक आपकी window को hold कर देता है कुछ लोग यह कहते है कि window hold करने के लिए लेकिन technically क्या है कि get character एक character press करने तक का wait करता है तो अब आप 3 पा जैसे इंटर press करेंगे तो यह 5 आपको display होगा और 5 तब तक दिखता रहेगा जब तक लिए करें जैसे character press कर देंगे प्रोग्राम यहां उठके आ जाएगा वापस जहां पर प्रोग्राम लग रहे तो उस window करें ठीक है अब देखिए मैंने header file क्यों बढ़ाई हुई है देखिए कंप्यूटर में जब मैंने आपको linker और loader बताया था तो linker की कानी मैंने बताया था कि प्रोग्राम predefined आपकी जो functions होगे उनको link करता है header files आप देखो header files क्या है header file में जो predefined functions होते हैं उनकी आपकी उनमें आपकी information store रहती है तो जो आपने लगाई है stdio इसका full form होता है standard input output जो आपने लिखा है कोनियो का full form होता है console input output stdio का मतलब standard input output और console कोनियो का मतलब होता है console input output ऐसी बहुत सारे header files होती है आगे जब use होती जाएगे तो मैं उनका मतलब उसमें define functions बताता चलूँगा तो stdio में basically जो आपकी जिसकी definition store होती है वो है इस प्रोग्राम में scanf और printf मतलब की printf क्या काम करेगा scanf क्या काम करेगा इसका मतलब stdio.h में पढ़ा हुआ है तो जब भी आप कहीं पर किसी भी प्रोग्राम में अगर अगर आप scanf या printf यूज करेंगे यह word तो आपको यह header file लगानी stdio.h लगानी must है कौनियों क्यों लगाई है कौनियों में जो get ch function है इसकी definition defined होती है इसलिए मैंने लगाया है कौनियों क्योंकि get ch अगर आप लगा दोगे और कौनियों नहीं define करोगे तो प्रोग्राम error देता रहेगा क्या कि यह symbol जो है वो not defined है ठीक तो इसको आपको लिखना पड़ेगा आप सुन जागे header file क्यों लिखते है यह जो predefined function है इनकी information store होती है header file के अंदर अब देखो अगर आप इस पर दोबारा से compile करेंगे तो क्या होगा तो पुराना वाला यह जो output था वो देखता रहेगा और नीचे फिर से blink करेगा कि आप दूसरा number डालिए सबसकर आपने 4 डाला फिर 6 डाला तो output आजाएगा 10 तो दोनों output आपको देखेंगे यहां पर एक लाइन और लिख दीजिए CLR SCR एसे और बन कर दीजिए इसका मलब होता है clear screen तो आपके output screen जो होती है वो उसका जो old output होता है वो यहां से remove होता जाएगा तो कुल मिलाके जो मैंने यह प्रोग्राम लिखा है अगर आप दर्बो सी पर रन करा रहे हैं तो यह पूरा प्रोग्राम सभी प्रोग्राम में लिखा जाएगा सिवाए इस procedure को छोड़ के अब किसम जा गया मैं repeat करता हूं सारे प्रोग्राम प्रें studio. लगेगी को इंटीजर एबी सी लिखा जाएगा जितने भी वेरिवेट आप यूज करेंगे वह आप कॉमल आपके लिखेंगे सीरा रसियर के लिए है वैल्यू इंसर की आंसर आ गया आंसर को प्रिंट कर लिया और यह किसलिए लगाया कि आपको दिखता रहे है उसको फोल्ड करने के प्रिंट के एक की ओऊर समझेंगे जो मैंने वाइड मिलिका है उसका मतले वाइड मेंने उपर लिखा है वाइड का मतलब जो में से पहले अगर आप कुछ लिखते तो रिटर्न टाइप बताता invester का मतलब है फंब्स्यू शूडऑ लीत का मतलब है इसका मतलब यह कि main function किसी को भी कोई value return नहीं कर ला है अभी जब मैं function बताऊंगा तब आपको बताऊंगा कि यहां पर कैसे return कराते हैं कुछ जगह आपको इस तरीके से भी लिखा हुआ मिलेगा int main ठीक तो int main का मतलब यह कि main को एक integer value return कर ला है तो जब int main अगर लिखा होगा तो get ch की जगह पर वहां पर लिखा हुआ होगा return zero इसका मतलब यह है कि zero return करा दिया by default मतलब कुछ और return नहीं करा है तो zero return करा दिजिए ठीक है तो आप इस concept को भी समझ लीजिए void main कब लगाते है अब देखिए आगे थोड़ा सा range का concept हो समझिए मैंने last video में range बताई थी तो उसका आप एक use देखिए suppose करिए मैं किसी सी program में मैं लिखता हूँ एक computation डालता हूँ integer लेता हूँ a और उसमें computation डालता हूँ a equal to 300 into 300 divided by 300 और यह को प्रिंट करा रहा हूँ तो आप यह बगर मैं कराता हूँ प्रिंट अभी मैं algorithm के form में लिखता हूँ program के form में नहीं लिख रहा हूँ इसका output क्या आएगा तो आप यह सोच रहा हूँगा कि सर 300 से 300 कट जाएगा वो answer 300 आ जाएगा जबकि answer 300 बिलकुल नहीं आएगा आप देखें यहीं के range का बलबा बताता हूँ आपको computation में कैसे होगी computer में आपने लिखा 300 into 300 divided by 300 तो computer पहले इसको compute करेगा तो यहाँ पर answer क्या हैगा 90000 then divided by 300 अब यह जो value है 90,000 मैंने आपको integer की range का रहा हूँ थी मैंने आपको बता है था कि अगर default integer लिखाया तो इसकी range क्या होगी minus 32768 से लेके plus 32767 अब देखें यह 90,000 पर इस range में आएगा ही नहीं क्योंकि इसकी range का कतम हो जाती है 32767 अब यह इसका मतलब यह 90,000 यह नहीं आएगा अब यह क्या करेगा 32767 जो था इसके बाद उतने ही times वापस यहां पर यहां पर move कर जाएगा जब तक कि यह value यहां पर नहीं आ जाएगा अब देखें कैसे तो यहां से move करता रहे तो अब इसकी calculation अगर निकालना चाहें कैसे आएगी तो मैं बता देता हूं मैंने type कर लिया पहले से 300 को अगर आप binary convert करेंगे तो यह आएगा इसमें देखें किनी बेट हैं एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंड़ा सोड़ा ओके यह 300 का binary लिखा है 16 bit में आ गया 16 bit हमने बताएगा ना कि integer जो है आपका दो white लेता है 16 bit आप दो कितनी एक दो थीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंड़ा सुरा सत्रा बिट हो गई है जब पीक सी में मैंने क्या बताएगा 16 bit consider करेगा तो मतलब first bit को यह छोड़ देगा तो consideration में क्या आएगा यह इतना portion यह अब देगे decimal कितने का हुआ इतने का हुआ और यह 300 से डिवाइड करेगा तो answer आएगा 81.5466 चुकि integer आपने declare कर रखा है तो यह केवल और केवल 81 print करेगा point नहीं print करेगा float लोगे तो फिर यह print करेगा लेकिन float में यह answer नहीं आएगा फिर float की range के हिसाब से calculation होगी तो खुल में यह बताना चाहरा था कि जो आपको range given होती है वस range का कुछ मतलब होता है वस range का मतलब यह है कि computer में उस program में जितनी भी calculation हो सारी की सारी इसके limit के अंदर ही रहनी चाहिए अगर इसके बाहर जा रही है तो आप data type बदलिए कैसे बदलेंगे अब देखिए मैंने बताया था ना उस table में देखिया तो long end यह बताया था इसकी size ज्यादा होती इसके range भी जाता होती है तो अगर करपिसन ऐसी आती है कि इस range के बाहर जाती है तो आप यह data type define करेंगे अच्छा एक बात और में बता देता हूं जब आप online compiler पर इस program को run कराएंगे तो इस concept 300 ही आएगा क्यों क्योंकि वह basic ck concept के framework नहीं करता वह simulator की तरह आपका program कराता है तो वहां पर आपका 3300 आजाएगा बट जब आप बोर्लेंट सी या टर्बो सी पर आप लोग टर्बो सी पर जब इस program पुरन कराएंगे तो वहां आप output का 81 जी मिलेगा वजह मैंने बता दी क्योंकि देन से बाहर और तर करक्वेसम कैसे करेंगे computer इस concept पर पर करेंगा 300 का बैंटरी यह हुआ और 90,000 का बैंटरी यह हुआ यह 17 बिट में आगया तो एक मिट छोड़ देगा क्योंकि 16 बिट मैस्म कैसिटी है उसकी पर 16 बिट को डेसिमल में convert करके 300 से डिवाइड कर देगे तो जो अंसर आएगा यह पॉइंट में आएगा और इंटीजर के साफ से के इंटीजर के बाद वाली प्रिंट नहीं करेगा डेसिमल से पहले वाली वाली प्रिंट करेगा यह उसका नमर आएगा 80 तो यह मैंने आपको बता दिया कि range अमरी के define होती है वह किसलिए होती है अब वापस आते हैं अपने प्रोग्राम के अब देखिए मैं आपको simulator पर रन करके दिखाता हूं इस प्रोग्राम को और इस प्रोग्राम को आप उस पर रन करा के देखिएगा अपने सी टर्बो सी पर तो मैंने आपको बता दिया इस दो लाइन बढ़ा दीजिए को अब को यू.h अब इस टीडिया यह को और डिटेल में जाएंगे लेकिन बेसिक कॉंसेप्ट समझने के बादा जैसे हम आगे चलते जाएंगे और डिटेल में अंदर जाते जाते अब देखिए मैं आपक अब करन करके नहीं दिखा सकता है यहीं अब हम लन कराएंगे तो हमारा यह रिकोर्डिंग नहीं होता आएगा इसलिए आप गूगल पर लिख दीजिएगा ओन्लाइन सी कंपाईलर और जो फर्स्ट वाला है कोई सा भी आप खोल दीजिएगा मैं यह वारा चीज कर रहा इस वाले को मैं इस करता हूँ ठीक है यह फर्स्ट वोराम है इस प्रिंट करा रहा हूं थो देखिये मैंने रन कर आया तो यहां पर ऑलप्ट लिख्या गया वेल्कम तू सी प्रोग्रामिंग इस प्रोग्राम का मतलब है कि मैसेज मैने केवले प्रिंट कराया है अब देखिए सब्सक्राइब मैं यह सेमिकॉल नहीं लगाता हूं तो प्रोग्राम क्या देगा एरर देगा जिए रहे न क्या कि यह वाला सेंबल आप मिस्स कर गया है कहां पर इस लाइन के बाद जैसे आप ठीक करेंगे तो यह दन करेंगे अब देखिए जो आपका प्रोग्राम मैंने अडिशन आप तू नंबर का बताया है अगर आपको एक साथ लिखना है तो दो बार परसेंटाइल दी लगाईए कॉमा यहां नहीं लगेगा यहां खॉमा लगेगा ठीक है ना तो यह एक साथ भी कर सकते हैं सीपकल टू ए प्लस बी कॉलन सेमी कुलन फिर प्रिंट कर लिए सीप अब देखिए मैं रण कर आता हूं पहली वेल्यू मैंने डाली 10 दूसरी डाली मैंने 16 अंसर आ जाएगा 26 अब देखो कुछ चैनी करके दिखें से अब कमेंट हमें लिखना है अगर आप डर्व सी पे कर रहे हूं तो यहां पर स्क्रिण लगा लिजिए और पर करने के लिए और अब देखिए अगर आपको कोई मैंसेज करना ना है तो सब्सक्रां मैं यहां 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 पर एक डेना चाहता हूं प्रिंट्र नम्बर मैंसेज करने के दो सिंटेक्स बता है था मैंने अगर वैल्यू प्रिंट कराना हो तो यह लगाएंगे और मैसेज कराना हो तो यह बना थे झाल किए सीरा-सीडा लिखता हूं अंदर लिख रहा हूं ऑं अब आप देखिया रन कराएंगे तो क्या होगा अच्छा एफ नहीं लगा है मैं इस इंटेक्स आपको सही करने पड़ेंगे तब तक अलर देगा नहीं कोई अब आगे देखो इस लाइन लिखे आगे एंटर टू नमबर्स पहले नहीं हा रही थी अब मैंने डाला 10 15 आपको सब्सक्राइब मैं 25 से पहले भी एक मैसेज दिखाना चाहता हूँ सी इक्वल टू देखिया ऐसा नहीं सकते हैं आप प्रिंटर सी इक्वल ठीक है ना अब देखिए अब रन कराएंगे तो क्या हुआ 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 है प्रिंटर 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 अच्छा स्वारी स्वारी डिख दिया गया तो क्योंकि सी इस सेंस्टिव लेंग्वेज है तो आप स्मॉल लेटर समय लिखेंगे एंटर टू नंबर्स 10 15 अब देखिए यहां पे लिख्या गया सी इक्वल इस तरीके साब मैसेज प्रिंट करा सकते हैं अगर आपको कोई म नहीं लाना है आपको जैसे कि यह प्रॉग्राम-प्रोग्राम घयला है तो मुझे लिखना कि यह प्रहम कना एडिशं के लिए तो अगर लोड को तो एडिजिशन को आप अप को परग्राम even by Laddance उडू तो नम्पर्स ये लाइन एक्जिक्यूशन में नहीं आएगी है रंद कराईए सब कुछ वह ही आएगा ठीक ना अगर मल्टी लाइन देना हो तो तो आप ये वाला सिंटेक्स चूज करें जो मैंने ये वाला होता है था काम अधाय था मुल्टी लाइन कमेंट्स ये रहा ये वाला अगर इसी चीज़ को मुल्टी लाइन में देना है तो आप यहां पे start लगा दीजिए ऐसे सब्सक्राइब इसी बात को आप दो लाइन में लिखना चाहते हैं तो कोई बात नहीं पहली लाइन और दूसरी लाइन तो ये comment हो गया तो प्रोग्राम में आप से स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग है प्रोसीजर लोरी इंट्र प्रोग्रामिंग है तो प्रोसीजर प्रोग्रामिंग उपर नीचे तक आप इसको कड़ते जाएं टिक 10, 15, 25 ठीक ना अच्छा पहले मैंने देए एक शीजर बताता हूं इंटर टू नंबर्स आया था मैंने 10 दिया और 15 दिया तो आंसर इसने 15 दिया लेकर आप टर्बोसीजर पर डालेंगे तो वहां पर 25 आएगा मैंने फिर बताया क्योंकि ये सिमिलेटर पर वबर करता है तो यहां पर क्या क्यों दिख्यत आ रही है कि पहले आप एंटर प्रेस करिए फिर 10 डालिए फिर 15 डालिए तब ये 25 ठीक है ना कुछ सिमिलेटर से सिमिलेशन में मिस्टेक रहा होगा इसमें प्रोग्राम में तो इस तरीके से आपको मैंने दो सिमिलेटर करता है यह सारी चीज़ें बहुत ही basic चीज़ें कहीं पर भी दीप में आंदर नहीं गया हूं बहुत ही basic basic चीज़ें बताइए मैं तो आप इसकी practice करिए पर हेना practice करके बनाईए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग operator precedence की बात करेंगे और दी दीर एक concept में हम लोग अंदर जाते जाएंगे अब हम और दो प्रोग्राम में आपके practice के लिए दे रहा हूं आप लोग बनाईएगा एक प्रोग्राम बनाईएगा to find average of three numbers three numbers logic में बताता हूं आप three numbers लेंगे टिक अब कोई चौते variable में आप a plus b plus c divided by 3 ले लिजेगा टिक और इसको print कराईएगा m को टिक ना यह मैंने logic आपको बता लेंगे टिक लेखिए प्रोग्राम बनाने के लिए दो चीजें होती है एक होता है syntax लिखना आपको आना चाहिए एक होता है आपको logic लिखना आना चाहिए देगे बहुत से बच्चों क्या होता है syntax आता है logic नहीं आता है तो वो सीधा कहते हैं कि सरह में c नहीं आती नहीं लॉजिक नहीं आती इसका अनलब यह नहीं कि आपको C नहीं आती है syntax आना चाहिए लॉजिक आपको practice से आएगा जितनी ज्यादा problem solve करेंगे उतना ही ज्यादा आपके logic clear होते जाएगा तो एक program यह बनाएगा average of three numbers और दूसरा program बनाएगा to interchange to interchange value of two variables two variables की value को interchange करना है simple program है two की value को interchange करना है ठीक ना तो आपको दिया एक program मनाया उसे काफी कुछ concept मैंने clear करने कोशिस की है बाकि आगे मैं देर देर concept चलता चलूँगा और discussion भी होता रहेगा इतना आप यह तीन program मना के देखिएगा और इसकी practice करिएगा नहीं के नेक्स्ट वीडियो में इनके solutions आपको provide कराएगा okay thank you